हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे दोस्तों। तो आज मैं आपके लिए Women's T20 World Cup 2023 के दोस्तों जो है दोस्तों आपका फोर्थ मैच की मैच प्रेडिक्शन, तो फोर्थ मैच खेला जाएगा दोस्तों। उसे बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें, ताकि यहाँ पे दोस्तों आपको जो है सभी मैचेस की मैच प्रेडिक्शन मिलती है। तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएंगे तभी आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी और आप कोई मेरी वीडियो मिस नहीं कर पाएंगे। और दोस्तों दूसरी बात बता दूं कि अगर आप मेरे telegram channel में नहीं जुड़े हैं तो telegram channel में भी जुड़ जाइएगा, लिंक जो है दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप ज्वाइन हो सकते हैं। ठीक है गाइस, और दोस्तों आपको मैं बताऊं कि वहां पे अगर आप ज्वाइन होंगे तो आपको सेशंस भी फ्री में दिए जाएंगे और पूरी ट्रेडिंग मैच के दौरान कराई जाएगी। तो telegram channel में ज्वाइन हो जाना, दिए गए लिंक से ज्वाइन होना, तभी जो है ओरिजिनल Solution hub के चैनल में ज्वाइन हो पाओगे, नहीं तो बहुत से फेक चैनल बन गए हैं मार्केट में मेरे नाम पे। इसीलिए उनसे बचने के लिए मेरे द्वारा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में telegram channel का लिंक दिया जाता है, उसी से ज्वाइन हो। ओके गाइस, ये मुकाबला होगा दोस्तों क्रिकेट इतिहास का सबसे बड़ा मुकाबला, India versus India women's versus Pakistan women's. जब भी पाकिस्तान से मुकाबला होता है तो वैसे भी हाई वोल्टेज मुकाबले होते हैं और ये मुकाबला खेला जाएगा न्यूलैंड्स बारह फरवरी की शाम को साढ़े छः बजे भारतीय समय अनुसार Newlands Cape Town South Africa में। तो मैच पर जाने से पहले अगर दोनों टीमों के प्लेयरों पर डालूँ तो हरमनप्रीत कौर होंगी भारतीय टीम की कप्तान, शेफाली वर्मा जो अंडर 19 वर्ल्ड कप जीत कर आ रही है साउथ अफ्रीका में, तो कॉन्फिडेंस बड़ा हाई होगा इनका और पूरी टीम का हाई होगा, क्योंकि शेफाली वर्मा और ऋचा घोष उस अंडर 19 टीम की विजेता टीम की जो थी हिस्सा थी, वो जो बेहतरीन खेली थी, तो वो एक मोमेंट था इंडियन वुमेन्स क्रिकेट हिस्ट्री के लिए। और मैं बिल्कुल चाहूँगा कि वो मोमेंट दोबारा आए इंडियन वुमेन क्रिकेट हिस्ट्री में, इंडिया जो है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीते। तो जो प्लेयर है दोस्तों, ऋचा घोष है, हरलीन देओल है, देविका देविका वैद्या है, रेणुका सिंह ठाकुर है, स्मृति मंधाना, यस्तिका भाटिया, जमाइमा रॉड्रिक, दीप्ति शर्मा, राधा यादव, ए सरवानी, राजेश्वरी गायकवाड़ जैसे प्लेयर हैं दोस्तों। वह अगर मैं पाकिस्तान वुमेन्स की टीम पर डालूँ तो उनके पास F Sana, M Ali, Nida Dar, S Iqbal, S Nawaz, Bismah Maroof, A Riaz, Diana Baig, J Khan, Nadia Sandhu जैसे प्लेयर हैं दोस्तों। तो अगर मैं पल्ला भारी की बात करूँ तो इसमें तो कोई शक नहीं है कि पल्ला तो दोस्तों इंडियन वुमेन्स का ही पल्ला भारी है। अब आइए दोनों टीमों के पिछले पांच मुकाबलों पर नजर डालते हैं। पांच में से तीन जीत कर आ रही है भारतीय वुमेन्स टीम और वहीं दोस्तों पांच में से एक जीत कर आ रही है पाकिस्तान वुमेन्स टीम। दोनों टीमों के बीच दस मुकाबले हुए हैं, दोनों टीमों के बीच दस मुकाबले हुए हैं दोस्तों। जो पिछला मुकाबला हुआ था दोनों टीमों के बीच दस मुकाबले में दो बार जीती है पाकिस्तान वुमेन्स और आठ बार जीती है इंडिया वुमेन्स। और पाकिस्तान वुमेन्स और इंडिया वुमेन्स के बीच जो पिछला मुकाबला हुआ था तेरह रन से पाकिस्तान वुमेन्स वो एशिया कप में मुकाबला जीती थी। हालांकि फाइनल जो है एशिया कप का इंडिया वुमेन्स ने जीता था, पर मुकाबला जीत गई थी गलती से पाकिस्तान वुमेन्स। हो जाती है कभी कभी गलती ज़िंदगी में। वैसे इंडिया वुमेन्स का पलड़ा भारी ही रहता है पाकिस्तान वुमेन्स पे। ठीक है, अब आइए इन दोनों टीमों के पिछले दस मुकाबलों पर डालते हैं। तो दस मुकाबले कुछ इस प्रकार हैं। इंडिया वुमेन्स के दोस्तों पचास परसेंट विनिंग परसेंटेज है पिछले दस मुकाबलों में, और पाकिस्तान वुमेन्स का चालीस परसेंट विनिंग परसेंटेज है पिछले दस मुकाबलों में। एवरेज स्कोर की बात करूँ, भारतीय टीम का एक सौ बयालीस है इंडिया वुमेन्स का, पाकिस्तान वुमेन्स का एक सौ तेईस है, एक सौ सतासी रन हाईएस्ट है इंडिया वुमेन्स का दोस्तों, एक सौ पैंतालीस है पाकिस्तान वुमेन्स का हाईएस्ट, इकहत्तर रन लोएस्ट है दोस्तों इंडिया वुमेन्स का, नाइन्टी सिक्स रन लोएस्ट है पाकिस्तान वुमेन्स का। ठीक है इस और अगर मैं रिसेंट मैचेस की इस वेन्यू पे बात करूँ, श्रीलंका वुमेन्स एक सौ उनतीस रन बनाई थी, ठीक है। साउथ अफ्रीका वुमेन्स वो मुकाबला हार गई तीन रन से। Wow, what a performance by Sri Lanka women's, पहले ही मैच में अपसेट। प्रिटोरिया कैपिटल्स ने एक सौ बयासी रन बनाए थे, एमआई केप टाउन एक सौ तीस ही बना पाई थी, एक सौ इकहत्तर बनाई थी एमआई केप टाउन एक मैच में, और सनराइजर्स ईस्टर्न केप एक सौ बहत्तर बना दिया था। ठीक है गाइस, तो ये सब मुकाबले हैं जो इस ग्राउंड पे हुए हैं। तो अब आइए और भी कुछ आंकड़े जानते हैं, तो और भी कुछ आंकड़े इस प्रकार हैं दोस्तों। तो सेशंस की बात करूँ तो छः ओवर में यहाँ पे बनते हैं पहली पारी में उनचास रन, मेंस के आंकड़े बता रहा हूँ टी ट्वेंटी के। दूसरी पारी में दस ओवर में यहाँ पे बन, पहली पारी में दस छः ओवर में यहाँ पे पहली पारी में बनते हैं उनचास रन, दूसरी पारी में सैंतालीस रन, दस ओवर में यहाँ पे पहली पारी में बनते हैं उनहत्तर रन, दूसरी पारी में छिहत्तर रन, पंद्रह ओवर में यहाँ पे बनते हैं पहली पारी में एक सौ नौ रन, दूसरी पारी में एक सौ एक सौ सत्रह रन, बीस ओवर में यहाँ पे बनते हैं पहली पारी में डेढ़ सौ रन। तो जिसको भी सेशन खेलना है मेरे telegram channel में आ जाएगा। मेरे telegram channel का जो लिंक है आपको थोड़ी के फर्स्ट कमेंट में डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है गाइस, तो ज्वाइन हो जाएगा सेशंस के लिए। सेशंस आपको फ्री में टेलीग्राम में दिए जाएंगे, कभी भी एक रुपया नहीं ले गया और ना ही कभी मेरी तरफ से एक रुपया लिया जाएगा, सब कुछ आपको फ्री में प्रोवाइड कराया जाएगा। ठीक है गाइस, तो ये तो हुई बाकी सबकी बातें। अब आइए दोस्तों पिच रिपोर्ट की बातें करते हैं। तो पिच रिपोर्ट कुछ इस प्रकार है। न्यूलैंड्स की पिच रिपोर्ट बता रहा हूँ आपको, न्यूलैंड्स केप टाउन की। तो दोस्तों इक्कीस मुकाबले हुए हैं, छः जीते हैं पहले बल्लेबाजी करने वाली ने, पंद्रह जीते हैं बाद में बल्लेबाजी करने वाली ने। एक मुकाबला जो है दोस्तों टाई, एक भी मुकाबला टाई नहीं रहा। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर एक सौ सत्तावन रन का रहा है। ठीक है गाइस, एक सौ तिरानवे रन हाईएस्ट है ऑस्ट्रेलिया का। ठीक है गाइस, और साउथ अफ्रीका का लोएस्ट है। ये तो दोस्तों मेंस के आंकड़े थे, वुमेंस के आंकड़े यहाँ पे दोस्तों ज़्यादा नहीं है, इसलिए मैंने मेंस के आंकड़े बताए। ठीक है, तो अब आइए सेशन की बातें हो गई, पिच रिपोर्ट की बातें हो गई, स्टैट्स की बातें हो गई। अब आइए दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन पर डालते हैं। तो भारतीय टीम के लिए स्मृति मंधाना ओपनिंग करेंगी शेफाली वर्मा के साथ, जमाइमा रॉड्रिग्स नंबर तीन, हरमनप्रीत कौर नंबर चार, इस्तिका भाटिया नंबर पाँच, ऋचा घोष नंबर छः, दीप्ति शर्मा नंबर सात, राधा यादव नंबर आठ, शिखा पांडे नंबर नौ, रेणुका सिंह ठाकुर नंबर दस, राजेश्वरी गायकवाड़ नंबर ग्यारह। तो दोस्तों भारतीय टीम की जो टीम है काफ़ी सेटल्ड लग रही है मुझे। स्मृति मंधाना, शेफाली वर्मा, वैसे भी आपको पता है कि शेफाली वर्मा अटैकिंग स्टार्ट देती हैं वुमेंस क्रिकेट में काफ़ी अच्छा। ऋचा घोष ने भी बेहतरीन परफॉर्मेंस दी है पिछले कुछ मैचों में, इंटरनेशनल लेवल पे भी और अंडर नाइनटीन लेवल पे भी, और काफ़ी अच्छी जो है टीम। मुझे शिखा पांडे की वापसी दिख रही है बहुत दिन बाद, बीच में इनको दरकिनार कर दिया गया था लेकिन फिर वापस आई हैं। All and all good side लग रही है। और पाकिस्तान की टीम पे ना तो मुनीबा अली ओपनिंग करेंगी सिदरा नवाज के साथ, बिस्मा फारूक नंबर तीन, आयशा नसीम नंबर चार, जाविरा खान नंबर पाँच, नीदा दार नंबर छः, डायना बेग नंबर सात, नशरा संधू नंबर आठ, फातिमा सना नंबर नौ, हेमान अनवर नंबर दस, सादिया इकबाल नंबर ग्यारह। ठीक है, तो ये तो थी पाकिस्तान टीम की प्लेइंग इलेवन। तो गाइस अब मैं आपको बताता हूँ आपको करना क्या है। आपको जो दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो है दोस्तों मेरे telegram channel का लिंक दिख रहा होगा, तो फटाफट telegram channel में ज्वाइन हो जाना है, क्योंकि कई बार क्या होता है टॉस के बाद अगर कोई मैच में चेंज होता है तो उसकी अपडेट मैं टेलीग्राम में देता हूँ। और सबसे बड़ी बात दोस्तों सेशंस भी आपको टेलीग्राम में खिलाए जाते हैं, और आप सभी लोग जानते हैं कि गाइस सेशंस जो है दोस्तों टेलीग्राम में ही दिए जाएंगे, उसके अलावा आपको सेशंस नहीं दिए जा सकते लाइव आके। ठीक है गाइस, तो फटाफट चैनल को telegram channel को जुड़ जाएं दोस्तों, लिंक जो दोस्तों डिस्क्रिप्शन में है। जो भी वीडियो देखे अगर नहीं जुड़ा है तो तुरंत जुड़ जाएं। ठीक है गाइस, और अगर आप आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो फटाफट चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इससे क्या होगा, जब भी मैं वीडियो डालूंगा नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आएगी और आप मेरी अपडेट्स मिस नहीं करेंगे। तो और ठीक है गाइस, तो मेरे हिसाब से जो टीम मैच जीतेगी वो होगी भारतीय वुमेन्स टीम। जी हाँ दोस्तों, भारतीय वुमेन्स टीम में मुकाबला जीतेगी मेरे हिसाब से। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Okay guys, till the next video, enjoy life.